Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग SSC MTS 2020 exam के लिए क्या पढ़ने वाले हैं, इंटरनेशनल एंड नेशनल एयरपोर्ट्स हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो इन सभी एयरपोर्ट्स को आप क्या करेंगे, याद कर जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना ये इम्पोर्टेंट सेशन। सबसे पहले देखेंगे विशाखापट्टनम इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो जैसा कि आप जानते हैं विशाखापट्टनम किस स्टेट में आएगा, तो आंध्र प्रदेश में आएगा। तो इसको याद करने का झंझट है ही नहीं, ठीक है। जब भी आपके सामने आएगा विशाखापट्टनम इंटरनेशनल एयरपोर्ट, आपका जवाब क्या होगा, आंध्र प्रदेश होगा, ठीक है। इसको वाइजैग एयरपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है, वाइजैग। ऐसे भी विशाखापट्टनम को वाइजैग तो बोलते ही है ना, आंध्र प्रदेश हो जाएगा। नेक्स्ट है विजयवाड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो विजयवाड़ा जो है ये क्या होने वाला है, यहाँ पर कहाँ पे है ये, तो आप जानते हैं कि ये भी आंध्र प्रदेश स्टेट का एक पार्ट है, तो आंध्र प्रदेश यहाँ पर होगा। तो आंध्र प्रदेश का दो एयरपोर्ट आपने देख लिया, विशाखापट्टनम और विजयवाड़ा। और रिवर साइड सिटीज़ में मैंने आपको बताया भी था कि विजय, विजय का संबंध किससे होगा, कृष्णा नदी। तो विजयवाड़ा किस नदी के किनारे सिचुएटेड है, तो कृष्णा नदी के किनारे सिचुएटेड है, ये भी ध्यान रखेंगे आप। तो यहाँ हो गया Vijayawada international airport Andhra Pradesh. Next question, Veer Savarkar international airport. अब देखिए वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये कहाँ पे होने वाला है, ये होगा आंध्र प्रदेश में। इस एयरपोर्ट को पोर्ट ब्लेयर एयरपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। तो जब भी आपके सामने आएगा वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ है, तो आपका जवाब क्या होगा, Andaman and Nicobar. Next question है लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोली इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो लोकप्रिय गोपीनाथ ये कहाँ पर है, ये ये एयरपोर्ट, तो ये है असम में है, ठीक है। लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये कहाँ है, असम में हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन गया एयरपोर्ट। तो आप जानते हैं कि गया कहाँ है, गया जो है बिहार में है, तो बिहार याद आपको रखना है, Bihar is the right answer. Next Chandigarh airport, इसको याद करने का कोई चक्कर ही नहीं है, चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्या है, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। ये तो सब लोग जानते हैं कि इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ है, तो भारत का कैपिटल न्यू दिल्ली में है। ओके, इंटरनेशनल एयरपोर्ट इंदिरा गांधी कहाँ है, Indira Gandhi international airport New Delhi. Next question क्या है, डाबोलिम एयरपोर्ट ये कहाँ है, गोवा में है।
ठीक है, तो डाबोलिम एयरपोर्ट कहाँ है, हवाई अड्डा ये कहाँ है? तो ये गोवा में मिलेगा आपको, Dabolim airport Goa. Next Sardar Vallabh Bhai Patel international airport, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये कहाँ है? ये गुजरात में, और गुजरात में ही सरदार वल्लभ भाई पटेल का बहुत सारा स्टेच्यू सब भी है। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी कहाँ है? गुजरात में ही है। तो Sardar Vallabh Bhai Patel international airport Gujarat. Next है सूरत इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो सूरत जो है ये कहाँ है? ये भी गुजरात में है। तो अभी तक हम लोगों ने 10 इंटरनेशनल एयरपोर्ट देखा है और दसों में क्या-क्या याद करने वाला चीज़ आपको मिला, दो तीन ही सिर्फ। विशाखापट्टनम इंटरनेशनल एयरपोर्ट आप जानते हैं Andhra Pradesh, Vijayawada international airport Andhra Pradesh, Veer Savarkar international airport एक इसको याद करना है तो वीर सावरकर अंडमान एंड निकोबार। लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलई इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये दूसरा याद करना है, असम में है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट दिया हुआ है गया एयरपोर्ट, गया जो है बिहार में है। नेक्स्ट चंडीगढ़ एयरपोर्ट कहाँ है? चंडीगढ़ में है। Indira Gandhi international airport New Delhi में है। डाबोलिम एयरपोर्ट गोवा में है। ये तीसरा याद करने वाला चीज़ है। सरदार वल्लभ भाई पटेल गुजरात और सूरत इंटरनेशनल एयरपोर्ट गुजरात, तो बस तीन ही याद करना था। Next Sheikh ul Alam international airport, तो शेख उल आलम इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर में है। ठीक है, श्रीनगर एयरपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है, जम्मू एंड कश्मीर में है Sheikh ul Alam international airport. Kempegowda international airport, तो केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ है? तो गुजरात में है Kempegowda international airport. Mangalore international airport, अब मैंगलोर जो है, मैंगलोर और बैंगलोर ये दोनों कहाँ है? कर्नाटक में है, तो याद रहेगा कर्नाटक। नेक्स्ट है त्रिवेंद्रम इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो त्रिवेंद्रम इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ है? केरल में है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या दिया हुआ है? नेक्स्ट है कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो कोचीन भी कहाँ है? कोचीन भी आप जानते हैं कहाँ है, तो केरल में है कोचीन। उसके बाद क्या है? कोझिकोड कालीकट इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो कोझिकोड कालीकट अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे ये कहाँ है? ये भी आपका केरल में है। तो केरल से संबंधित यहाँ पर तीन एयरपोर्ट आपने देखा है। चौथा एयरपोर्ट हो जाएगा कन्नौर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो कन्नूर इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये कहाँ है? ये भी केरल में है, कन्नूर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो केरल वाला तीनों चार आप देख लीजिए। त्रिवेंद्रम, त्रिवेंद्रम कहाँ है? केरल में है। Cochin Kerala, Kozhikode Calicut international airport Kerala और कन्नूर इंटरनेशनल एयरपोर्ट केरल।
नेक्स्ट है देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट। ये कहाँ है? देवी बाई, देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट ये है मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में है। छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये तो आप भी जानते हैं कहाँ है, महाराष्ट्र में है, बहुत ही ज़बरदस्त एयरपोर्ट है। छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट महाराष्ट्र में है। Doctor Baba Saheb Ambedkar international airport, तो doctor Baba Saheb Ambedkar international airport ये कहाँ है? ये महाराष्ट्र में है। ये याद करने वाला आपका आइटम हो गया कि ये महाराष्ट्र हो गया doctor Baba Saheb Ambedkar international airport. तो अब तक 20 जो हम लोगों ने किया इसमें से भी दो तीन ही सिर्फ आपको याद करना है। जैसे पहला Sheikh ul Alam international airport Jammu and Kashmir, Sheikh ul Alam Jammu and Kashmir. Kempegowda कहाँ है? कर्नाटक में है। मैंगलोर कहाँ है? कर्नाटक में है। ये सब केरल का आइटम आ गया। Trivandrum international airport, Cochin international airport, Kozhikode Calicut international airport Kerala में। उसके बाद कन्नौर इंटरनेशनल एयरपोर्ट केरल में हो गया आपका। देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट मध्य प्रदेश, छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट महाराष्ट्र और doctor Baba Saheb Ambedkar international airport Maharashtra. ये सब हो गया। नेक्स्ट देखते हैं पुणे इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो पुणे इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ है? पुणे में है। इम्फाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो इम्फाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट इम्फाल कहाँ है? मणिपुर, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्या है? नेक्स्ट कौन सा एयरपोर्ट दिया है? बीजू पटनायक इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो बीजू पटनायक इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये किस राज्य में है? तो उड़ीसा में दिया हुआ है Biju Patnaik international airport. Shri Guru Ramdas ji international airport, तो देखिए श्री गुरु रामदास जी, ये गुरु जी के बात हो रही है तो आपको ये बात मालूम है कि सिख यानी कि पंजाब से रिलेटेड हो जाएगा, तो पंजाब याद रखना है आपको। श्री गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ है? पंजाब में है। नेक्स्ट है जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो जयपुर कहाँ है? राजस्थान में है। चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये कहाँ है? तमिलनाडु में। कोयम्बतूर इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये भी तमिलनाडु में है। Madurai international airport Tamil Nadu. Tiruchirappalli international airport ये भी तमिलनाडु में है। तिरुचिरापल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट तमिलनाडु। तो यहाँ देखिए तमिलनाडु के बहुत सारे दिए हुए हैं, जैसे कि चेन्नई, ये याद करने का झंझट है नहीं, चेन्नई आपका तमिलनाडु में है, सबको मालूम है। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट दिया हुआ है आपका कोयम्बतूर। तो कोयम्बतूर जो है ये भी आपने आप जानते हैं कि तमिलनाडु का एक सिटी है कोयम्बतूर। नेक्स्ट हो गया मदुरई, ये भी तमिलनाडु का एक सिटी है। तिरुचिरापल्ली इंटरनेशनल पोर्ट तमिलनाडु। अब आता है Rajiv Gandhi international airport. Rajiv Gandhi international airport Hyderabad Telangana हो जाएगा। चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो चौधरी चरण सिंह, ये सिंह सबका कहाँ होगा? उत्तर प्रदेश। तो चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट जिसको लखनऊ एयरपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है, ये कहाँ है? उत्तर प्रदेश में।
Lal Bahadur Shastri international airport, ये कहाँ है? उत्तर प्रदेश। लाल बहादुर शास्त्री उत्तर प्रदेश। इस और हम लोग स्टार्टिंग में क्या पढ़े थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल, वो भी फ्रीडम फाइटर थे, है ना। तो वो कहाँ है? गुजरात में। यहाँ लाल बहादुर शास्त्री है तो उत्तर प्रदेश हो जाएगा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस वेस्ट बंगाल, है ना। तो बहुत सारे फ्रीडम फाइटर्स के ऊपर जो है बनाया गया एयरपोर्ट है, जैसे नेताजी सुभाष चंद्र बोस वेस्ट बंगाल, बोस लगा है, है ना। और नेताजी जो है बंगाली भी थे, तो बोस जो हो जाएगा आपका वेस्ट बंगाल में हो जाएगा। और सरदार वल्लभ भाई पटेल गुजरात में, चौधरी चरण सिंह उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट है बाग बागडोगरा एयरपोर्ट। तो बागडोगरा एयरपोर्ट कहाँ है? सिलीगुड़ी वेस्ट बंगाल में है। बागडोगरा सिलीगुड़ी वेस्ट बंगाल में है बागडोगरा। ठीक है, कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं। तो ये सब आपने देख लिया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है आपको। Rajiv Gandhi international airport Hyderabad Telangana, Chaudhary Charan Singh Uttar Pradesh, Lal Bahadur Shastri Uttar Pradesh, Netaji Subhash Chandra Bose airport West Bengal, Bagdogra international Bagdogra airport Siliguri West Bengal. तो अब तक जो आपने देखा वो इंटरनेशनल था। अब कुछ नेशनल डोमेस्टिक आप बोल सकते हैं एयरपोर्ट, जैसे कि पासीघाट एयरपोर्ट, ये अरुणाचल प्रदेश में है, पासीघाट अरुणाचल प्रदेश। कड़प्पा एयरपोर्ट कहाँ है? आंध्र प्रदेश में है। अंबिकापुर कहाँ? छत्तीसगढ़। स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट छत्तीसगढ़। डिब्रूगढ़ कहाँ है? असम। तेजपुर असम। और सिलचर कहाँ है? असम में है। काजी नजरुल इस्लाम एयरपोर्ट वेस्ट बंगाल, महाराज विक्रम वीर विक्रम एयरपोर्ट त्रिपुरा और पाक्योंग एयरपोर्ट कहाँ है? सिक्किम में है। तो ये कुछ डोमेस्टिक एयरपोर्ट हो गया। तो क्वेश्चन आना होगा तो इसी सब में से आएगा। उम्मीद है कि आप लोगों को आज के सेशन जितने भी यहाँ पर एयरपोर्ट है उसमें से 80% से ज़्यादा तो आपको याद हो ही गया होगा। ठीक है, डोमेस्टिक वाला आप कर लेंगे अच्छे से। तो पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होगा, डाउनलोड आप लोग कर लीजिए। और अभी तक आप लोग मॉक टेस्ट नहीं परचेज़ किए तो मॉक टेस्ट ले लीजिए, क्योंकि इसमें प्रैक्टिस करना ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस मैंने लिए हैं वो सारे प्रीवियस ईयर बेस्ट क्वेश्चन हैं। ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.